हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। इलेवेंथ क्लास के केमिस्ट्री में आज का टॉपिक है अणु और परमाणु में अंतर, जो कि काफी महत्वपूर्ण है और एग्जाम में कई बार पूछा गया है। बच्चों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल के माध्यम से नोट्स नहीं लिया है तो नोट्स ले लें और प्रॉपर रूप से तैयारी करें। पर्सनल नंबर मैं अपना देता हूं nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और नोट्स खरीद सकते हैं। एक छोटा सा अमाउंट लगता है बच्चों प्रॉपर रूप से तैयारी के लिए। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। परमाणु है क्या? तो डाल्टन साहब का परमाणुवाद सिद्धांत आपने पढ़ा होगा कि पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है। वो सूक्ष्मतम कण जो अविभाज्य होता है, जिसे और हम छोटे कणों में विभाजित नहीं कर सकते हैं, वो पदार्थ का परमाणु कहलाता है। यानी पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहता और ना ही वो विभाजित होता है, वो आपका परमाणु कहलाता है। मतलब पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम कण होता है। परमाणु का इंग्लिश है atom, है ना। ए मतलब कैन not, टम मतलब कट, जिसे कट काट नहीं सकते, कट मतलब काटना होता है, तो जिसे हम विभाजित नहीं कर सकते वो आपका परमाणु कहलाता है। और जब परमाणु आपस में मिलते हैं बच्चों तो अणु का निर्माण कर लेते हैं। देखिए, यदि आप अंतर सीख रहे हैं तो परिभाषा यूं आसानी से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वही चीज आपका अंतर में भी है, वही चीज आपके परिभाषा में भी है। देखिए, परमाणु जो होता है पदार्थ का सूक्ष्मतम कण होता है और कभी वो स्वतंत्र नहीं रहता। क्यों? क्योंकि वो हमेशा किसी न किसी अणु या यौगिक के साथ संलग्न रहेगा। जैसे बच्चों H2 की बात करता हूं, ध्यान दीजिएगा, H2 जो है आपका वो अणु है, यहां पर हाइड्रोजन के दो परमाणु है, तो स्वतंत्र नहीं है ना, कहीं ना कहीं दो परमाणु से मिलकर बना हुआ है। अब मैं बात करता हूं बच्चों N2, N2 अणु है, इसमें नाइट्रोजन के दो परमाणु हैं। अब मैं यहां पे कहता हूं HCl, hydrogen का एक परमाणु, इसमें क्लोरीन का एक परमाणु, तो कहीं ना कहीं ये जो है अणु है, ये स्वतंत्र है, ये स्वयं में अणु कहलाती है, स्वतंत्र है, लेकिन इसमें जो परमाणु जुड़ा है वो स्वतंत्र नहीं है, किसी न किसी के साथ संयोग रहता है, यानी जुड़ा रहता है। इसलिए हमेशा कहा जाता है कि परमाणु जो होता है वो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहता। सिंगल हाइड्रोजन कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, किसी न किसी के साथ संयोग करके रखेगा या कि स्वयं में दो परमाणु को जोड़कर एक अणु का निर्माण कर लेगा। तो परमाणु पदार्थ का सूक्ष्मतम कण तो है, लेकिन स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहता। ये वाला कंसेप्ट क्लियर हुआ ना कि स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहता। इसके पीछे रीजन क्या है? कोई भी परमाणु है वो अणु के रूप में या किसी यौगिक के रूप में ही पाया जाएगा, संयुक्त होकर किसी अन्य परमाणु के साथ संयोग करता है।
जॉन डाल्टन का परमाणुवाद सिद्धांत में आपको बताया गया था कि एक ही तत्व के परमाणु या अलग-अलग तत्वों के परमाणु आपस में संयोग करके सरल अनुपात में संयोग करते हैं और अणु या यौगिक का निर्माण करते हैं। इसीलिए कहा जाता है जो आपका परमाणु है वो स्वतंत्र नहीं रहता, किसी न किसी के साथ संयोग करके ही रहता है, जबकि अणु स्वतंत्र है। ये आपको मैंने जो दिखाया बच्चों, H2 की बात करें, चाहे N2 की बात करें, चाहे HCl की बात करें, ये सभी के सभी आपके अणु कहलाएंगे, है ना। अणु मतलब यौगिक से HCl आपका यौगिक कहला गया। तो ये स्वतंत्र अवस्था में N2 स्वतंत्र रहता है, कहीं भी रख सकते हो N2 को, लेकिन सिंगल N को नहीं रख सकते हैं क्योंकि वो परमाणु है, वो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहता बच्चों, ठीक। परमाणु जो होता है रासायनिक क्रिया में भाग लेता है। अब ये रासायनिक क्रिया में कैसे बात करते हैं, जैसे अभी यदि हम HCl की बात करें, HCl यदि किसी से जुड़ेगा तो डायरेक्ट HCl नहीं जुड़ सकता है, पहले ये टूटेगा H पॉजिटिव और Cl नेगेटिव में, तो जो भी अणु होगा वो पहले परमाणु में टूटेगा, फिर ये परमाणु रासायनिक में संयोग होता है। जबकि अणु की बात करें तो अणु रासायनिक संयोग नहीं करता है, यानी रासायनिक अभिक्रिया में अणु को हम डाल दिए हैं तो क्रिया में भाग नहीं ले सकता है। क्रिया में भाग कौन लेगा बच्चों? परमाणु ही लेगा, सूक्ष्मतम कण ही आपस में जुड़ते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे यहां पर मैंने कहा कि हाइड्रोजन हमेशा अणु के रूप में पाया जाता है, इसमें दो परमाणु हैं। जब किसी से क्रिया करेगा बच्चों, जैसे H2 plus O two करता हूं, H2 plus O two, तो डायरेक्ट ये जुड़ नहीं जाएगा, ऐसा नहीं होता है। पहले H H दो अलग अलग होंगे, इसके फलस्वरूप ये आपस में संयोग करके H2O plus half O two का निर्माण करेंगे। तो ये कंडीशन है, ऐसा नहीं होता कि डायरेक्ट अणु जुड़ जाए। तो ये ध्यान रखिएगा, रासायनिक क्रिया में परमाणु भाग लेते हैं, मतलब जुड़ते हैं। अणु भी है वो क्रिया में भाग लेगा, लेकिन डायरेक्ट क्रिया नहीं कर सकता, जुड़ नहीं सकता, वो पहले परमाणु में टूटता है, ठीक है। आगे बच्चों, रासायनिक क्रिया में विभाजित नहीं होता। जैसे हम बात करते हैं कि हाइड्रोजन एक सिंगल है, है ना, वो किसी अणु से मिलकर बना होगा, तो इसको और हम नहीं तोड़ सकते। लेकिन जैसे H2A हमारा अणु है, रासायनिक अभिक्रिया में टूटेगा, ये टूटेगा, ठीक है। तो जब रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है तो परमाणु और विभाजित नहीं होता क्योंकि अविभाज्य है। लेकिन जब हम अणु की बात करते हैं बच्चों तो रासायनिक क्रिया में विभाजित हो जाता है, टूट जाता है। जैसे HCl है तो H पॉजिटिव Cl नेगेटिव में, N2 है तो दो N परमाणु में टूट जाते हैं, अणु है तो सिंपल है, परमाणु में टूटेगा ही। किसी तत्व के सभी परमाणु समान होते हैं, बिल्कुल सही है भाई। एक तत्व का जितना भी परमाणु होगा वो समान है, आकार, आकृति, द्रव्यमान, आयतन सब में समान रहते हैं। एक या अनेक प्रकार के परमाणुओं के संयोग से जो हमारे वो अणु का निर्माण करते हैं, ये याद रखिएगा। ये चार डिफरेंस है बच्चों, और ज्यादा डिफरेंस आपको तैयार भी नहीं करना है क्योंकि दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, इससे ज्यादा कभी है ना, क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। ठीक है, चलिए कोई दिक्कत तो नहीं है। ये आपको यदि लिखना है तो इसके जगह ये भी लिख सकते हैं कि अणु का निर्माण कैसे होता है, एक या एक से अधिक परमाणु के संयोग से होता है। और यहाँ पे परमाणु में लिख सकते थे कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाला सूक्ष्मतम कण होता है। फिलहाल ये आपका अंतर हो गया, और यदि आपसे अंतर बन ही गया तो फिर आप परमाणु और अणु के बारे में समझ ही गए होंगे। छोटे-छोटे लेक्चर के माध्यम से इस चैनल में इलेवेंथ क्लास का संपूर्ण तैयारी कराया जाता है, इसलिए यदि आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।